मेरी सरकार आज खेती को अधीक लावकरी बनाने पर बोल दी रही है हाजार हमारा ये प्रयासे की खेती में लगात कौमों और लाव अधीक हो मेरी सरकान ने पहली बार दोस क्रोज से अधीक छोटी किसानों को भी देश की कुरूशी निती और जो जो ना में प्रमुकता दी है पी-एम किसान सौनमान निधी के तहट आप तो दोलाक अच्छी हजर क्रोज रूपया किसानों को मिल चुके हैं दोस सालों में किसानों के लिए व्येंक से आसान लोन में तीन गुना बुरुदी की गई हैं प्रधान मंत्री फोसल भीमा जो जोना के तहट किसानों ने तीस अजर क्रोज रूपया प्रीमियम भरा इसके बदले उन्हें देड़ लाक रूपया का क्लेम मिला है पिछने दोस बर्सों में लोगबग 18 लाक प्रो रूपया MSP के रूप में धान और गेहों की खेती कानने वाले किसानों को मिले हैं ये 2014 से पहले के दोस सालों की तुलोना में धाई गुना ओधिक है पहले तिलोन और दोलोन फसोलों की सरकरी खरीदी नहीं की बराबर थी पिछले दोसकों में तिलोन और दोलोन की खेती करने वाले किसानों को MSP के रूप में सोबा लाग क्रो रूपया मिले हैं ये मेरी ही सरकर है जिसने पहली बार देश में कुरुशी नीरियात नीती बनाई है इससे एगरिकलजर एक्सपोर्ट चार लाग क्रो रूपया तोक पहुंचा है किसानों को सस्ती खाद मिले इसके लिए दो सालों में ग्यारो लाग क्रो रूपया से अधिक खर्च किये गये हैं मेरी सरकर ने पुँआ ने दो लाग से ज़्यादा प्रधान मुंत्री किसान समुरुदी केंडर स्तापीद किये हैं अभी तक लोगबोग आठथजर किसान उत्पादक संगो एप्पियो बनाए जा चुके हैं मेरी सरकर क्रिसी में सोहोकरिता को बढ़ावा दे रहे हैं इसके लिए देश में पहली बार सोहोकरिता मुंत्राडवे बनाया गया है सोरकरी छेत्रों में दुनिया की सबसे वड़ी आनाज भंडार और जोजोना शुरू की गिया है जीन गाउं में सोहोकरी समीतिया नहीं है उहां दो लाग समीतिया बनाई जा रही है मस्चो पालन छेत्रों में 38,000 प्रो रूपिया से अधिक की जोजनाई चलाई जा रही है जीसके कारण मस्चो उत्पादन पिछले दोस साल में 95 लाग मेटिक टोन से बढ़ कर 175 लाग मेटिक टोन यानी लोग बग दो गुना हो गिया जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेब को जमा भी बोलन तो नहीं